नमस्ते बच्चों, करमेशा खुश्रोग, मैं जेवियन डॉक्टर निरुपमाहर्श्वर्धन, Faculty of Education and Methodology, जोती विद्यपीच, महिला विश्विद्धाले जापुर सेवाँ बच्चों, मैं आपको आदिकालिन कवी, नर्पतिन नाहल जी के दारारचित, विशल देवरासो के बारे में पढ़ा रही हूँ पिछले वीडियो में भी मैंने आपको विशल देवरासो के कथावस्तू, उसकी विश्यष्टाओं के बारे में बताया आज में उसकी अन्य विश्यष्टाओं के बारे में आप लोगों को समझाऊंगी, जैसा कि आप जानते हो बच्चों, विशल देवरासो एक वीर काव नहोकर और एक तरह से विरह काव इसको कहा जा सकता है और ये एक लोग नाटा भी इसको कह सकते हैं क्योंकि इसकी रचना कार ने ये सोच के की थी कि इसको लोग मंच पर पस्तूद किया जा सके तो ये गेश अली में हैं और पध्य डूप में हैं तो इनकी जो कुछ विशिषता है मैंने बताएं थी कि ये अजमीर के राजा परसिद राजा विसल देव जी के प्रेंप्रसंग और उनकी पत्नी राणी राजमति जी के प्रेंप्रसंग पर है इनके विर्हे और संयोग इसमें है श्रंगार की विंजना है और इतिहास के ही प्रसिद नायक नाई का है ये इतिहास प्रसिद है इनका रिक्तित और इस प्रासों में कल्पनाओं का के बहुत बहुल है और इसमें रशनाकार ने सभी भारतिय परंपराओं का निर्वा किया है उस दतकालें समाज की जियों की वहीं हमें जहागी इसमें दिखाई देती है तो इस तरह की कुछ विशेश्टा हैं थी और जो कुछ और इसकी अन्य विशेश्टा हैं आज हम उनके बारे में ही जानेंगे देखे बच्चों कि इस काव्य की कथावस्तु का जो केंद स्थान है वो राजा रानी का विरह प्रकट करना ही है उसने जो केंद में रखा है सोचकर कभी ने रचनाकार ने पती जी ने यही सोचकर इसको रचा है कि इसमें जो केंद्र उन्होंने रखा है वो राजा रानी का विरह प्रकट करना ही रखा है इसमें जिसे मैंने पहले बताया कि राजा जी के बाहरे वर्षों तक का उड़िसा में जाकर रहने का प्रण करने का प्रसंग इसमें दिया गया है कि वो जो रानी उन पर व्योंग योक्ति करती है और उस व्यंग को प्रतिग्या का आधार बना कर राजा और 12 वर्ष तक उडिशा जाकर रहने लगता है तो ये इसमें एक विशेष्टा है और उसको मारे में बताया गया है इस प्रवास कथा के पीछे एक रूडिगत उद्भावना है रानी उडिशा के राज बहों की प्रशंसा करके अपने पती के गर्व को दूर करना चाहती है क्योंकि बहुत ही उनको अपने पराकरम पे अप आफल रानी उनको बताथी है कि आपका जो राज है उस एस से ज़्यादा वहां उडिशा के राज का है तो वहां उसके बारे में जो कहती है तो राजा को यह उसकी बात चुप जाती है और वह उसको प्रतग्या करके वहां चले जाता है और इसी तरह से जो है वो पूरु जनम में बताते हैं कि वो रानी जो थी पूरु जनम में हिंड नी थी और एक आदशी का वरत रखती थी जगनाती क्रिपा से उसने अपने पूरु जनम की कथा याद थी और इसमें प्रवास के प्रसंग के भावना का प्राजिन कावियों के परंपरा का भी निर्वार क्या गया है तो रानी के द्वारा इस तरह की कता भी बताई जाती है कहीं कहीं हर तरह से चोटी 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 प्रसंग इस तरह के हैं तो जो हमारी भारती समाज की में जो घटने वाली घटनाए हैं और उनका सहर रूप में निर्वाह होता दिखाई देता है अगला बिंदू है कि कुटिनी प्रसंग कुटिनी जो थी उसमें इस प्रसंग के अंतकत राजा राजमत्ती के सतीद की परिक्षा था ओडिशा की रानी द्वारा वीसल देव के चार विवाकर प्रलोभन दिया जाना और वीसल द्वारा अपनी रानी में एक निस्ता प्रगर करना भी उस समय के लोग विश्वास को सुधभर करना ही था कि वहाँ पे किसी तरह का Bhi राजा को प्रलोभन मिला और उसको चार-चार विवाह को प्रलोभन दियां गया उडिसा में लेकिन राजा ने अपने पतनी में अपने रानी में ही अपने विवाह में एक निस्थता का परेचे दिया और यही भाव प्रकट किया कि नहीं मेरा विश्वास जो है वो अपने एक पती पतनी की इस परंपरा में ही है और प्रेम में है विश्वास में है और अनन उसमें निस्था में है तो इस प्रकार से ये दर्शाय आगया है कि जो प्रेम है और विवा है उसका क्या माइने है अगला इसकी बिंदू जो है वो है कि उडिसा से जब देविद्रस्ट्री योगी द्वारा उड़कर अजमेर आना इसमें एक प्रसंग आया है कि जो देविद्रस्ट्री ले हुए योगी था वो ओड़कर अजमेर आता है और तेरवी चौंदरवी और पंदरवी ही शती के नात्पंधियों के प्रभाव को बताता है तो उसके द्वारा उनका बताया जाना नात्पंधियों के योगीों के बारे में उनके प्रभाव को बताया जाना ये भी इस गताने की एक विशेश्टा हमें दिखाई दिती है अगली विशेश्टा की बात करें तो है कि बारे मासा का वर्णन भी कभी परंपरा के अनुसार ही है कि जो बारे मासा का वर्णन किया जाता था उसी प्रकार से इसमें उरके विरह में के प्रसंग में बारे मासा का वर्णन हुआ है और ये जो बारामासा का वर्णन ने कथा की मारमिक्ता और कुमलता को प्रकट करता है तो कवी ने यहाँ पर भी बारामासा का के बारे में बताया है बारामासा का वर्णन किया है विरह वर्णन के अंत्रकत इस कथा में कभी ने लोक मर्यदा के अनुरूप ही पती भक्ती, पत्नी निष्ठा, परनारी के प्रती, समद्रस्टी, सतीत, आदी गुरों की महिमागाई है कवी ने यही बताया है कि इसके साथ साथ जो प्रेम का अधा बताई है जो लोक मर रहादा है वो क्या होती है और पती पत्नी का जो समंद्ध है वो कितना आपसी विश्वास और निष्टा से भरा हुआ है इसके इनी गुणों की महिमा कवी ने इसमें गाई है एक तैरे से देखा जाए तो और अगली जो है इसको उन्होंने जो उसकी स्तरी की या एक बतनी की जो पीड़ा है और नारी रानी के माध्यम से उन्होंने बताई है कि जब उनका पती चला गया राजा चले गया तो किस तैसरा रानी विरह में दुखी है तो उनको वो फिरह भी उन्होंने एक सामाने नारी के रूप में पता हैं कि जो एक सामाने नारी है उसको भी किस तैसे विरह की पिड़ा होती है बात करें तो कथा संयोंजन जो परामपरागत रूडियों के द्वारा हुआ है जो कथा संयोंजन उस तरह से उनने इसका संयोंजन किया गथा को कि जो परामपरागत रूडियां हैं उसके अनुसार जिसे पहले मंगला अचरण किया और उसके बाद उस तरह से स्टेप उस तरह से आगे बढ़ते चले गए और इसमें जिसे कि बाहरे मासा का वर्णने विरहे में तो इस तरह से जो परमपरागत रूड़ी हैं उनके द्वारा ही उनने इसके मुद्भावना किये हैं और साथ में बहुत से ऐसे प्रसंग भी आये हैं जिन में एक तरह का हा करना अधी प्रसंग सुने सुनाएं और हास नियोजन हितु ही नजर आते हैं कि इन्होंने इसमें हास का पुड़ डाला होगा या हास नजर आए इसलिए इस तरह की इसमें डारी है कि बैल के स्थान पर गाये को हल चलाते दिखाना और बैल की पूजा करना और पेट्रू ब कावे का जो कथाना का शुंगा प्रिधान है और विवा के बाद और पुणंशे प्रश्चाथ कभी के स्रयोग और और राजा के प्रवास में विजोग शुंगार के अनिए चित्र अंकीत की है तो हमें इस प्रकार देखते हैं कि जो विशल देव रासो है, उसके कथानक की विशेष्टाएं क्या हैं, बहुत सी विशेष्टाएं हैं, और जिस प्रकार से आदिकाली रासो रह्ची जाते थे, वो सब इस कावी के अंतरगत हमें दिखाई देते हैं, तो बच्चों आपने जाना कि जो विसल देव रासो है उसके कथनकी क्या विशिष्टाएं है और मुझे विश्वास से कि आप कोई समझ में आया होगा फिर भी आपका कोई प्रश्ण है आपको ये समझ में नहीं आया तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हैं मैं आपको उसका उतर दूँगी आपके समस आपके समस्कार